इस वीडियो में हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को करेंगे जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। जो भी mcq exam देते हैं आप, उसमें यहाँ से फैक्ट्स ज़रूर आ सकते हैं, तो इनको धैर्यपूर्वक पढ़ना और समझना बहुत आवश्यक है आपके लिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन रहेगा अपना कि एटीन, अ, फोर्टीन एटी सिक्स में किस पुर्तगाली नाविक ने उत्तमासा अंतरीप की खोज की? तो इसका आंसर इस तरीके से रहेगा, बार्थोलेमियो ने। दूसरा क्वेश्चन करेंगे, 1492 ईस्वी में स्पेन का कौन यात्री भारत की खोज में निकला? तो ये थे कोलंबस। तीस-, तीसरा क्वेश्चन देखेंगे हम कि कोलंबस ने कहाँ की खोज की? तो इसका आंसर है अमेरिका। चौथा क्वेश्चन है, वास्कोडिगामा ने भारत की खोज कब की? तो वास्को डी, वास्कोडिगामा ने भारत की खोज 1498 में की। कालीकट के बंदरगाह पर वास्कोडिगामा कब पहुंचा? तो कालीकट की बंदरगाह पे वास्कोडिगामा मई 1498 में पहुंचा। अगला क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन अपना कि भारत खोज कार्य में उसकी सहायता किस गुजराती पथ प्रदर्शक ने की? पथ प्रदर्शक का मतलब है कि किसने उसको रास्ता दिखाया था भारत की खोज करने में, किसने वास्कोडिगामा को मदद की थी? तो भारतीय और गुजराती था अब्दुल मुनिक। सेवंथ क्वेश्चन देखेंगे, वास्कोडिगामा का स्वागत कालीकट में किसने किया? तो वास्कोडिगामा का स्वागत कालीकट में जैमोरिन ने किया, जो वहाँ का एक हिंदू शासक हुआ करता था। आठवां प्रश्न है कि 1500 ईस्वी में, यानी कि 1500 सेंचुरी में 13 जहाजी बेड़ों के साथ कौन यात्री भारत आया? तो उस टाइम भारत आए थे पेट्रो अल्चारेज केब्राल के। नाइन्थ क्वेश्चन होगा, अल्फांसो द अल्बुकर्क, अल्बुकर्क को सेना का कमांडर कब बनाया गया? तो अल्फांसो द अल्बुकर्क को सेना का कमांडर 1503 ईस्वी में बनाया गया। टेंथ क्वेश्चन होगा, फ्रांसिस्को डी अल्मील-, अल-, अल्मीडा पुर्तगालियों का प्रथम गवर्नर कब बना? तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा पुर्तगालियों का गवर्नर 1505 में बना, जो 1509 तक बना रहा। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन होगा ग्यारहवां क्वेश्चन, कि अल्ब अल्बुकर्क ने कब बीजापुर के शासक से गोवा छीन लिया, मतलब गोवा को कब्जे में ले लिया जबरदस्ती। तो अल्बुकर्क ने बीजापुर के शासक से गोवा को छीना 1510 में। बारहवां क्वेश्चन होगा, निंडी कुन्हा कब गवर्नर जनरल बना, मतलब कि कब गवर्नर बना निंडी कुन्हा? तो वो बना था पंद्रह सौ उनतीस में, जो लगभग नौ साल तक यानी कि 1538 तक बना रहा इस पद पर। थर्टीन क्वेश्चन देखेंगे, राजधानी कोचिन से गोवा कब स्थानांतरित की गई? तो कोचिन से गोवा राजधानी बनाई गई 1530 में। फोर्टीन्थ क्वेश्चन होगा, मार्टिन अल्फांसो डी सूजा कब गवर्नर बना? तो Martin Alfonso de Souza governor बनता है 1542 में और तीन साल और 1545 तक ये बना रहता है। अपना फिफ्टींथ क्वेश्चन देखेंगे, मार्टिन अल्फांसो डी सूजा के साथ कौन प्रसिद्ध जेसुइट संत भारत आया? तो जो जेसुइट संत अल्फांसो डी सूजा के साथ भारत आया था उनका नाम था फ्रांसिस्को जेवियर। सिक्सटींथ क्वेश्चन देखेंगे, पुर्तगालियों ने भारत में पहली प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना कब की? तो पुर्तगालियों ने भारत में सबसे पहली प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना 1556 ईस्वी में की थी। सत्रहवां क्वेश्चन है कि 1559 ईस्वी में सर्वप्रथम स्थल मार्ग से भारत आने वाला प्रथम ब्रिटिश यात्री कौन था? मतलब कि कौन ब्रिटिश था जो स्थल मार्ग होते हुए यानी कि रसिया होते हुए और जो अपने सेंट्रल एशिया के जो देश हैं यूरोप से होते हुए, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, इन देशों से होते हुए ये भारत आया था। तो वह कौन व्यक्ति था? तो वो था John Mildenhall. John Mildenhall जो रास्ते मार्ग से, स्थल मार्ग से मतलब भारत आया था। एटीन्थ क्वेश्चन है, governor and the governor and company of merchants of training into the East Indies की स्थापना कब हुई? तो governor and companies of merchants of training into the East Indies की स्थापना की गई 1599 में। नाइनटीन्थ क्वेश्चन देखेंगे, पुर्तगाली ईसाई मिशनरियों ने कब ईसाई धर्म न्यायाधिकरण व्यवस्था लागू की? मतलब कि न्याय न्याय की व्यवस्था जो है मशीनरियों के माध्यम से चलाई जाए, वो भी ईसाई मशीनरियों के माध्यम से। और ये व्यवस्था करी किसने थी? पुर्तगालियों ने। ये करी थी 1560 में, 1560 में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बीसवां क्वेश्चन, पुर्तगाली कंपनी द्वारा अपने अधीन प्रमुख व्यापारिक मार्ग पर वसूले जाने वाले जो सुरक्षा कर थे उनको क्या कहते थे? तो उसको वो कहते थे कार्तेज, यानी कि कार्तेज वह कर था, जैसे मान लीजिए गोवा उनके कब्जे में था तो गोवा के पास से अगर कोई जहाज जाएगा तो वो उससे सुरक्षा कर के रूप में बोलते थे कि हम सुरक्षा कर रहे हैं, इसलिए हमें इस इलाके से आप सेफली गुजर रहे हो तो हमें आप टैक्स दो, जिसका वो नाम देते थे कार्तेज। ये अपने आज के बीस क्वेश्चन हैं। मुझे लगा आ, कि आपको ये ज़रूर पसंद आएंगे। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आगे ऐसे ही पढ़ते रहेंगे। So thanks for now, stay safe.